इस वक्त इसराइल के लिए सबसे बड़ी चनौती बन चुका है यमन के हूथी विद्रोहियों ने वो मिसाइल दिखाई है जो उसने इसराइल पर दागी थी और नेतन्याहू का हर डिफेंस सिस्टम उसे रोकने में नाकाम रहा इसराइल के स्नेडर को लेकर तीन बड़ी बा मिसाइल है जिसने इसराइल को बुरी तरहा डरा दिया है यह जहां गिरेगी सब तबाह हो जाएगा हूती ने इसकी गैरंटी दे दी है मिसाइल जहां गिरेगी उसका हश्र ऐसा होगा 15 सितंबर के हमले के बाद इसराइल को पता चल गया है कि ना सिर्फ हमास और हिस्बुल्ला बलकि यमन के हूती उसके सबसे बड़े दुश्मन है जिसे गंभीरता से लेना होगा क्योंकि यही है इरान का ट्रिपल है यह हूती की बलिस्टिक मिसाइल फिलिस्तीन टू रेंज 2000 किलोमीटर से ज्यादा फिलिस्तीन टू को इरान की खैबर शिकन मिसाइल का ही एक वेरियंट या नकल माना जा रहा है हूती की मिसाइल और उसकी लाँचिंग के आफ्टर इफेक्ट्स के बाद यमन की जमीन पर ये मलबा देखिए जिसने अमेरिका की हिम्मत को जला कर राक कर डाला है अगर ये वीडियो बाइडन देख रहे होंगे तो बहुत मायूस होंगे इसमें कोई शक नहीं इन दो तस्वीरों से पूरे पश्चिमेशिया में बहुत ज्यादा खलबली मची हुई है इसराइल के साथ साथ अमेरिका को 440 वोल्ट का जटका लगा है एक तरफ इसराइल पर हमला करने वाले हूती मिलिशिया की मिसाइल है तो दूसरी तरफ अमेरिका के उस ड्रोन का मलबा है जिसे दुनिया का सबसे खतरनाक किलर ड्रोन कहा जाता है जितनी बड़ी यमन की अर्थ विवस्ता नहीं है उससे महंगे तो अमेरिका के ड्रोन है जिसे हूती विद्रोही अपनी मिसाइलों से गिरा रहे है इन दो तस्मीरों ने यमन के अंदर एक नया जोज बर दिया है इसराइल और अमेरिका का नया फायर ब्रैंट दुश्मन तयार कर दिया है यमन की सड़कों से लेकर बड़े चौराहों तक अमेरिका और इसराइल के खिलाफ गुस्सा देखिए कभी लाल सागर में अमेरिका और इसराइल से जुड़े जहाजों को टार्गेट करके ये धमाके वाके ही डराते हैं कभी अमेरिका के किलर ड्रोन को उड़ा कर बताते हुए कि यमन का आस्मान उनके लिए सुरक्षित नहीं तो कभी इसराइल की तरफ ना सिर्फ मिसाइल फायर करके बलकि इसराइल के ये डिफेंस को नाकाम साबित करते हुए हूती लगातार चुनोती दे रहे हैं सबसे पहले उस मिसाइल की बाद जिसने ना सिर्फ इसराइल के कैई शहरों में खौप भर दिया है बलकि अमेरिका को भी परिशान कर दिया है फिलिस्तीन के जंडे वाले रंग से तयार इस मिसाइल का नाम है फिलिस्तीन 2 और ये एक हाइपरसॉनिक मिसाइल है उती मिलेशिया इस मिसाइल को आसमान की तरफ तान देता है टारगेट इसराइल है इस वक्त यमन का सबसे बड़ा दुश्मन फिर शुरू होता है काउंट डाउन और मिसाइल लॉंच हो जाती है यह मिसाइल बढ़ जाती है इस दराइल की तरह दूसरे कैमरे से देखिए यह वीडियो एक ड्रोन से बनाए गया है आस्मान को चीरते हुए नेतनियाहू को बहुत बड़ा शौक देने निकल जाती है यह मिसाइल इसराइल में जहां मिसाइल गिरती है उसकी तस्वीरें डराने वाली है इसराइल से आए वीडियो देखिए इन तस्वीरों में इसराइल का खौफ है इसराइल डरा हुआ है इस साइरन की आवाज नहीं लग रहा है कि इसराइल में जैसे कुछ चिला रहा है बचाओ बचाओ तूंकि इसराइल पर हुआ है एक ऐसा हमला जिसने इसराइल की तमाम सुरक्षा की गारंटी को फेल साबित कर दिया है हुटी मिलीशिया का दावा है कि मिसाइल उसी ने तैयार की है और इरान भी यही दावा कर रहा है कि उसे भी इस मिसाइल के बारे में 15 सितंबर को पता चला है जब यमन से ये मिसाइल इसराइल की तरफ दागी कई यमन के हूती विदरोईयों का दावा है कि मिसाइल ने 2040 किलोमीटर का सफर 11 मिनट 30 सेकंड में पूरा किया ये एक हाइपर सौनिक बलिस्टिक मिसाइल थी यानि इसकी रफतार थी एक सेकंड में 3 किलोमीटर यमन से लॉंच होने के बाद ये ऐसी ट्रजिक्टरी में इसराइल की तरफ बढ़ी तो लाल सागर के उपर से जाकर अपने टार्गिट तक पहुँची इस दोरान लाल सागर में अमेरिकी जंगी जहाज के अंटी मिसाइल सिस्टम इसे नहीं रोक पाए साओी अरब और मिसर भी देखते रहे गए और आखर में जॉर्डन के अलावा इसराइल भी इस मिसाइल को रोकने में नाकाम सावित हुआ फिलाल अमेरिका के इस घुरून पर बहुत बढ़ी आफ़ाइन पर बहुत बहुत बढ़ी आफ़ाइन फिलाल अमेरिका के इस घुरून पर बहुत बड़ी आफ़त आ चुकी है अमेरिका ने जिस घुरून से अफगानिस्तान में सैक्लो टार्गेट खत्म कर दिये जिस घुरून से अलजवाहिरी को मारा वही डुरून अब यमन में मारा जा रहा है इस वीडियो ने अमेरिका के होश उड़ा दिये है इस तस्वीर में आफसाब देख सकते हैं कि हूती अमेरिका के सबसे खतरनाक MQ-9 ड्रोन के मलबे पर खड़े है हूती लड़ाकों का दावा है कि उन्होंने अक्तूबर 7 के बाद से अब तर अमेरिका के 10 MQ-9 ड्रोन गिरा दिये हैं एक हफ़ते के अंदर ये तीसरा ड्रोन है जिसे हूती ने मार गिराया जबकि 2015 के बाद से ये पंदरवा ऐसा ड्रोन है जिसका हूती ने शिकार किया है हालकि बाइडन की टीम कह रही है कि उसने कोई ड्रोन नहीं खोया है लेकिन यामन के जामर इलाके में ये मलबा कोई और कहानी समेटे हुए है गरीब 300 करोड लुपे का ड्रोन जो 50,000 फीट की उचाई पर उड़ता है उसे हूती की एर डिफेंस मिसाइल ने मार गिराया अमेरिका भी जानता है कि ये काम आसान नहीं है अमेरिका भी जानता है कि ये काम आसान नहीं है इसराइल पर हमास के हमले के 11 महीने पूरे हो चुके है घजा पर इसराइल के आपरेशन के भी 11 महीने पूरे हो गए है 11 महीनों की तबाही का दोर ऐसा चला है कि युद का एपी सेंटर अब घजा से निकल कर इसराइल और लिबनान बॉर्डर के साथ-साथ यमण और लाल सागर में पहुच चुका है गाजा में चल रही बंबारी के बाद यमन के हुटी प्रोएक्टिविए उनको इरान का पूरा समर्तन भी है वो लाल सागर में इस्राइल के जहाजों को निशाना बना रहे हैं अमेरिका और बिटेन के हमले उन्हें डराने में नाकाम रहे हैं उती ने इस्राइल और उससे जुड़े जहाजों पर हमले तेज कर दिये हैं वो इस्राइल के जहाजों या उसके लिए माल ले जा रहे हैं कारगो शिप को लगातार टार्गेट कर रहे हैं यहीं से एशिया की तरफ से यॉर्प को रास्ता जाता है दुनिया की सबसे एहम शिपिंग लेन मिस्र की स्वेश किनाल से गुजरती है लाल सागर का रास्ता ब्लॉक होने से ये रूट 6,000 किलो मीटर लंबा हो गया है अब समुद्री जहाज अफरीका का चक्कर लगा कर यॉरप पहुँच रहे हैं इस्राइल जाने वाले जहाजों का रास्ता 10,000 किलो मीटर तक लंबा हो गया है तीन से पांच दिन का सफर बढ़ चुका है यानि ज्यादा लागत, ज्यादा वक्त और कारोबार पूरी तरहा चौपट यही है यमन के हूती विद्रोहियों का टार्गेट इसमें कोई शक नहीं कि इसराइल और अमेरिका के सामने यमन नाम का नया खत्रा ना सिर्फ तयार हो चुका है बलकि अब ऐसी आग उगल रहा है जिसका ठोज जवाब अभी तक दोनों के पास नहीं है यमन में हूती विद्रोहियों के खत्रों को देखते हुए अमेरिका और इसराइल दोनों का गुसा सात्वे आस्मान पर है क्योंकि घजा को लेकर पहले आकरोश के बाद अब यमन सीधा इसराइल के खिलाफ युद्ध शुरू कर चुका है इससे पहले हुती विद्रोहियों ने इसराइल पर ड्रोन और क्रूज मिसाइल से कैई हमले किये लेकिन 15 सितंबर का हमला ज्यादा खतरनाक कहा जाएगा इसमें यमन की बिलिस्टिक मिसाइल ने इसराइल के एर डिफेंस को चीड डाला है और अब इसराइल महसूस कर रहा है कि उसकी सबसे बड़ी ताकत खत्म होती जा रही है इसराइल के एर और मिसाइल डिफेंस नेटवर्क नाकाम साबित हो रहे है